हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel alpha monitor में बहुत बहुत स्वागत है। पौरुष शक्ति बढ़ाने और नपुंसकता दूर करने के रामबाण उपाय लड़के जरूर देखें। कौन से आइए एक एक करके जान लेते हैं। अच्छी सेहत स्वास्थ्य की निशानी है। यदि सेहत ठीक है तो आपका हर काम में मन लगेगा और आप किसी भी काम को अच्छे से कर सकेंगे। और इसके लिए आप हमेशा अपने खान-पान पर ध्यान रखें। आप फल, फ्रूट इत्यादि का सेवन करते रहें। फिर भी आज की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में कुछ न कुछ कमी रह जाती है, जिस वजह से हमारा शरीर बीमारियों की चपेट में आ जाता है। कई पुरुष ऐसे हैं जो गुप्त रोगों के शिकार हो जाते हैं, नपुंसकता एवं पौरुष रोग की समस्या से घिर जाते हैं, जिसके कारण उनके वैवाहिक जीवन भी प्रभावित होने लगता है। आइए बात करते हैं नपुंसकता होने के क्या-क्या कारण हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले मेरी आपसे छोटी सी विनती है कि आप इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को Subscribe करने के बाद घंटी का बटन ज़रूर दबा लें ताकि आपको नए-नए वीडियो सबसे पहले और समय पर मिलते रहें। तो चलिए बात करते हैं नपुंसकता होने के कारण के बारे में। डायबिटीज़ होना, खान-पान में पोषक तत्वों की कमी होना, ज़्यादा शराब का सेवन करना, अप्राकृतिक संबंध बनाना, किसी गंभीर बीमारी का ऑपरेशन होना, किडनी या लीवर का खराब होना, मनोवैज्ञानिक कारण धूम्रपान करना, इसके अलावा पुरुषों में हार्मोन की कमी भी napunsakta की समस्या का कारण हो सकता है। आइए अब बात करते हैं napunsakta ke lakshanों के बारे में। शारीरिक संबंध के दौरान जल्दी थक जाना, इंद्री में कठोरता का कम होना, आत्मविश्वास में कमी होना, इंद्री का छोटा हो जाना, घबराहट लगना, संभोग के लिए उत्तेजना ना होना, ये सभी napunsakta ke lakshan हैं। किस प्रकार से दूर करेंगे, घरेलू उपाय कौन-कौन से हैं, आइए जानते हैं। नंबर एक, बतासा भी आपके शरीर को शक्ति बढ़ाने का काम करता है, इसीलिए बतासे में आक के तेल की एक से दो बूंद डालकर इसका सेवन करें। नंबर दो, दो से तीन ग्राम आक के तेल को तिल के तेल में मिलाकर अपने शरीर और गुप्त अंगों पर इसकी मालिश करें। नंबर तीन, गाजर में कई तरह के विटामिन्स पाए जाते हैं, इसीलिए यदि napunsakta दूर करना चाहते हैं तो 100 ग्राम गाजर के हलवे में एक बूंद आक का दूध मिलाकर दिन में इसका सेवन करें और कुछ दिनों तक ऐसा करें। नंबर चार, मानसिक तनाव के कारण napunsakta हो तो केले का सेवन करने से फायदा मिलेगा। केले में पाए जाने वाले पोटेशियम पुरुषों के लिए ज़्यादा फायदेमंद होते हैं। नंबर पाँच, अदरक भी आपकी ताकत को बढ़ाता है, इसीलिए एक चम्मच शहद में अदरक का रस मिलाकर इसका सेवन करें। नंबर छः, अदरक का रस, प्याज का रस, घी और शहद को अच्छी तरह बराबर मात्रा में मिलाकर लगातार एक महीने तक इसका सेवन करने से नपुंसकता की समस्या दूर हो जाती है। इसके अलावा पुरुष शक्ति बढ़ाने के लिए नियमित आप कुछ चीज़ों का सेवन कर सकते हैं। सर्दी हो या गर्मी, गुड़ का सेवन ज़रूर करें। शरीर को हमेशा बलवान बनाए रखने के लिए गर्म दूध के साथ शतावरी का चूर्ण मिश्री के साथ नियमित रूप से सेवन करें। इसके अलावा तुलसी के पत्तों को हमेशा खाएं। इसका एक दो नहीं बल्कि कई सारे फायदे मिलते हैं और आप जल्दी बीमार नहीं पड़ते। इसके अलावा सुबह शाम गाय के दूध का सेवन करना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। पाचन शक्ति अगर आपकी कमज़ोर है, आप मजबूत करना चाहते हैं तो काली मिर्च, सूखी करी पत्ता, लौंग और सौंठ को पीसकर आधा चम्मच दूध के साथ इसका सेवन करें। इसके अलावा ताकत और ऊर्जा पाने के लिए कम से कम एक सप्ताह में तीन दिन दूध के साथ शिलाजीत का सेवन करें। इसके अलावा अश्वगंधा का सेवन दूध के साथ नियमित करने से शारीरिक शक्ति बढ़ती है, गुप्त रोगों से छुटकारा मिलता है। इसके अलावा गाजर वीर्य को बढ़ाता है, पुरुषों की शक्ति को मजबूत करता है, कमजोरी को दूर करता है। इसीलिए गाजर का सेवन आप कर सकते हैं, गाजर काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। इसके अलावा छुहारा प्रतिदिन सेवन करने से पुरुष अपनी शक्ति को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी वो कुछ चीज़ें जिनका आप सेवन कर सकते हैं। पुरुष शक्ति बढ़ाने के लिए पुरुषों को ज़्यादा खट्टी चीज़ों का सेवन करने से बचना चाहिए, साथ ही तेज़ मिर्च मसाले आदि का सेवन करने से बचना चाहिए, क्योंकि यह स्वास्थ्य के लिए खतरनाक होते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। आप इसे लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले और समय पर मिलते रहें।